नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सब लोग कैसे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताना। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है जोमाटो। देखिए जोमाटो के ऊपर पिछले दिनों में एक अपडेट आया था, जो अपडेट में देखा जाए देखा अ, देखने को मिला था कि कंपनी ने अ, बहुत दिनों से जीएसटी पेमेंट नहीं किया, और वो भी कितना, आप यहाँ पे देख सकते हैं, नॉट, आप देख सकते हैं नॉट जो लाइब मतलब लाइबिलिटी है एक्चुअली उसी को टू पे एनी टैक्स, मतलब कोनो कंपनी कोई भी टैक्स नहीं दिया, और वो भी Zomato on 401 crore notice for update GST. मतलब जीएसटी डिपार्टमेंट ने, आ, आ, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने क्या किया, एक नोटिस भेजा टैक्स ना पेमेंट करने का। तो किस बेसिस में टैक्स, 401 करोड़ के आसपास। तो गवर्नमेंट ये बता रहा है कि मतलब आईटी सेक्टर ये बता रहा है, सॉरी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ये बता रहा है कि कंपनी ने आ, इतने दिनों तक जो डिलीवरी कर रहे थे उस डिलीवरी के जो चार्जेस है उस वो पेमेंट नहीं किया। तो कंपनी देखिए कंपनी बता रहा है मैं एक डिलीवरी कंपनी हूँ, और गवर्नमेंट दिखा रहा है कि आपसे डिलीवरी नहीं, आप एक सर्विसेज कंपनी भी है, मतलब फूड सर्विसेज कंपनी भी है। तो जो सर्विसेज करने के लिए जो चार्जेस देना पड़ता है, सर्विस चार्जेस, उसको आपने नहीं दिया, तो वो कुल मिलाकर जो आपका फाइन हुआ 400 करोड़ के आसपास। तो ये जब भी इस न्यूज़ आया तब इस मार्केट में शेयर के ऊपर एक बिग क्रैश देखने को मिला। तो मुझे बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट्स भी किए कि सर इस न्यूज़ के कारण के शेयर में बिग क्रैश हो सकते हैं। मैं पहले आपको बोल चुका हूँ, जोमाटो बहुत दिनों के बाद एक प्रॉफिटेबल कंपनी बना है। पिछले फर्स्ट क्वार्टर में 2 करोड़ का, सेकंड क्वार्टर में क्वार्टर में 32 करोड़ के आसपास प्रॉफिट किया। अभी हर किसी लोगों का आ, यही क्वेश्चन रहेगा कि क्वार्टर थ्री में क्या रिजल्ट होने वाला है, उसको देखना तो चाहिए। तो फाइनली ये जो न्यूज़ आया उस न्यूज़ का कुछ कुछ भी इफेक्ट नहीं पड़ा, क्योंकि जीएस जोमाटो ने एक उल्टा केस किया कि मैं इस तरीके से पेमेंट नहीं दे सकता, क्योंकि मैं मैं फूड डिलीवरी कंपनी हूँ, मैं कोई सर्विसेज कंपनी हूँ, मैं इसलिए सर्विस चार्जेस में नहीं दे पाऊँगा। तो जिसके बेसिस में मुझे लगता है फिर से जोमाटो के ऊपर रिकवरी हो चुका है। आप देख सकते हैं पिछले दिनों में जब भी इस तरीके से न्यूज़ आया था तो एक बिग क्रैश देखने को मिला था, और क्रैश होने के बाद जब भी कुछ इस तरीके से पैटर्न्स बना था तो मैंने आपको तभी वीडियो बना के शेयर किया, उस दिन भी वीडियो बना के शेयर किया। आपको मैं बताया था कि जब भी कुछ न्यूज़ नेगेटिव होने के बाद भी इस तरीके से हैमर जैसे कैंडल क्रिएट करे तो सोचना बायर एक्टिव ज़्यादा है, इसका मतलब वो न्यूज़ में उतना ज़्यादा दम नहीं है। तो देखिए फाइनली वो धीरे धीरे करके अप में जा रहा है। तो जो एंट्री बना था वो किस बेसिस में बना वो सबसे पहले देख लीजिए। देखिए लंबा जर्नी का एक एंट्री था, करीबन 2022 से लेकर एंट्री था। तो 2022 में आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या बना, एक शोल्डर, उसके बाद एक बिग हेड बना और उसके बाद एक शोल्डर क्रिएट हुआ। तो shoulder cum head cum shoulder create हुआ और फाइनली क्या हुआ, फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। तो फाइनली यहाँ पे क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ, और ब्रेकआउट होने के बाद अभी धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहा है। अभी ब्रेकआउट किस तरीके से हुआ और ब्रेकआउट किस तरीके से कंफर्म हुआ वो देख लीजिए।
देखिए ये जो कैंडल है, इस कैंडल ने क्या किया, ब्रेकआउट किया और उसके ऊपर मैंने एक मार्किंग करके रखा था, उसके ऊपर क्लोजिंग दिया। तो मुझे एक दोस्तों ने कमेंट किया, सर आप जो ब्रेकआउट और ब्रेकआउट कंफर्मेशन देखते हैं कि ऊपर अगर भिक्स बने, मान के चलिए कुछ इस तरीके से लेवल था, इस लेवल को यहाँ पे ब्रेकआउट किया इस कैंडल ने, तो ऊपर यहाँ पे एक विक्स है, क्या मुझे इसके ऊपर कोई ग्रीन कैंडल क्लोजिंग चाहिए कि इस लेवल के ऊपर ग्रीन कैंडल क्लोजिंग चाहिए? मुझे जो इसका बॉडी है उस बॉडी पार्ट के ऊपर क्लोजिंग चाहिए, विक्स के ऊपर नहीं है। मतलब जो शैडो है उस शैडो के ऊपर नहीं है। अभी शैडो क्या होते हैं, आप ध्यान से इस चीज़ को देखेंगे तो आपको पता चलेगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पे इसको मैं बॉडी कहूँगा, ऊपर जो साइड है, ये जो लाइन है, इस तरीके से लाइन जो देखने को मिला, इसको हम लोग शैडो कहेंगे। इस शैडो मुझे नहीं चाहिए, इस बॉडी के ऊपर कोई भी क्लोजिंग दे तभी चलेगा। तो यहाँ पे क्लोजिंग मिला, तो इस जगह पे मैंने एंट्री लिया और यहाँ पे एंट्री जो है वो कंटिन्यू हो रहा है। अभी धीरे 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 करके कंपनी क्या कर रहा है, आगे बढ़ रहा है और इजी तरीके से मुझे लगता है इस तरीके से इजी तरीके से वो टारगेट तक अचीव करने के लिए कोशिश करेंगे। तो जो हम लोगों को चिंता रहता है कि जब नेगेटिव न्यूज़ आते हैं तो कंपनी के ऊपर क्या करना चाहिए। देखिए नेगेटिव न्यूज़ को आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा कि कंपनी के ऊपर आरोप लगा दे इसका मतलब कंपनी पेमेंट करेंगे, ऐसे बिल्कुल नहीं। जैसे पतंजलि के ऊपर हर एक प्रोडक्ट के ऊपर एक करोड़ का फाइन लगा गया आ, सुप्रीम कोर्ट ने, क्या पतंजलि गिर गया? बिल्कुल नहीं। अभी पतंजलि उसके ऊपर कोर्ट केस को कंटिन्यू करेंगे तो कब उसका रिजल्ट आएगा, कब उसको फाइनली पेमेंट करना पड़ेगा, वो देखना बाकी है। अभी फिलहाल के लिए जोमेटो के ऊपर आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है अशोक लेलैंड। देखिए अशोक लेलैंड के ऊपर लोगों को जो एक्सपेक्टेशन था कि कंपनी अच्छा खासा ग्रोथ करेंगे, मगर हुआ कुछ उल्टा इस दिसंबर मंथ में। मतलब दिसंबर मंथ खत्म होने के बाद कंपनी का सेल्स का डेटा आया, सेल्स का आंकड़ा देखने को मिले और यहाँ पे एक डाउन साइड सेल्स देखने को मिले। तो कितने डाउन साइड, चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं Ashok Leyland December sale drop ten percent, दस परसेंट का सेल्स ड्रॉप होना मतलब बहुत बड़ा भारी भरकम प्रेशर देखने को मिलेगा, और वो भी किसके ऊपर, ईयर ऑफ ईयर बेसिस में। मतलब पिछले सालों में जो सेल्स था, टोटल सेल्स आप देखेंगे तो करीबन करीबन 18,138 यूनिट का सेल हुआ। यहाँ पे मैं करोड़ों का बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे यूनिट का बात कर रहा हूँ। इतनी इतने यूनिट का गाड़ियाँ कंपनी बेचे थे और इस बार कितना बेचा, 16,324 यूनिट। तो सोचिए 10% का यहाँ पे ग्रोथ यहाँ पे कम देखने को मिला, तो 10% सेल्स डाउन हुआ और इस सेल्स डाउन होने के चलते हुए कंपनी के शेयर प्राइस में एक करेक्शन मोमेंटम देखने को मिला। फाइनली आप देख सकते हैं किस तरीके से करेक्शन मोमेंटम देखने को मिले है। तो क्या इस करेक्शन कंटिन्यू होने वाला है? देखिए मार्केट हमेशा सेंटीमेंट के ऊपर चलते हैं, हमेशा न्यूज बेसिस में चलते हैं। न्यूज अगर इस तरीके से नेगेटिव हो तो मार्केट में करेक्शन होगा ही। अभी कब तक करेक्शन होगा, क्या से रिवर्स करेगा, उसका तो कोई पता नहीं है। अगर आपने इस कंपनी के ऊपर रिसर्च करके काम किया तो उसके ऊपर आपको भरोसा करके काम करना चाहिए। तो इस कंपनी के ऊपर मेरा जो एंटी लेवल्स है, मैं कुछ बड़ा सा एक एंटी लेवल ले चुका हूँ, क्योंकि आज का नहीं, कंपनी 2018 से लेकर जो पैटर्न क्रिएट किया था, तो 2018 में यहाँ पे क्या बना, एक कप बना, उसके बाद एक शोल्डर बना, फिर से एक छोटा सा शोल्डर बना और फाइनल क्या हुआ, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ।
अभी देखिए ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट किया और धीरे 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 करके कंपनी आगे बढ़ने का कोशिश करेंगे। और मुझे लगता है जिस तरीके से वो जर्नी यहाँ पे दिखा रहा है वो इजी तरीके से इस जगह तक टारगेट को अचीव कर सकते हैं। अभी टारगेट अचीव होगा कि नहीं होगा वो तो बाद की बात है। फिलहाल के लिए मैं इस कंपनी के ऊपर एंट्री क्यों लिया वो मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए एंट्री लेने के दो वजह है। पहली बात कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट। आप देखेंगे कंपनी इस बार हाईएस्ट सेल्स को जनरेट किया, पिछले सालों की तुलना से बहुत ज़्यादा सेल्स को ग्रोथ किया और क्वार्टर की तुलना से भी बहुत ज़्यादा सेल्स ग्रोथ किया। तो कंपनी का सेल्स बढ़ा, एक्सपेंस कंट्रोल में रखा, जिस बेसिस में कंपनी का नेट प्रॉफिट लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। 186 करोड़ से बढ़ के हो चुके 569 करोड़। तो एक अलग लेवल का प्रॉफिटेबिलिटी, नेट प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ हुआ। इस नेट प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ होने के कारण शेयर में एक मैसिव मोमेंटम और जर्नी देखने को मिले। अभी इस कंपनी के ऊपर एक बात मैं आपको जरूर कहूँगा कि एज ए इन्वेस्टर, इस कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर प्रमोटर से लेकर F S D S public हर किसी के पास इन्वेस्टमेंट दिखेंगे। तो एफ एस ने क्या किया, पिछले जून क्वार्टर से आ, सितंबर क्वार्टर में कंपनी के ऊपर क्या किया, फाइव परसेंट होल्डिंग को बढ़ा दिया, फोर टू फाइव परसेंट के होल्डिंग कंपनी के ऊपर बढ़ा दिया। और डीएस ने क्या किया, उस होल्डिंग को यहाँ पे बेचा, मतलब जितने डीएस ने बेचा उतनी क्वांटिटी एफएस ने उठा लिया। इसका मतलब एक पॉजिटिविटी तो देखने को मिला है कि कंपनी के ऊपर एक हाई ग्रोथेबल सिचुएशन है, क्योंकि इंस्टीट्यूशन जो है वो कंटिन्यू खुद के पास ही शेयर को रखना चाहते हैं। तो इस बेसिस में मैंने क्या किया, ट्रेड लिया। तो जब कुछ इस तरीके से ग्रोथ दिखे तब उस कंपनी के ऊपर ट्रेड हो, ट्रेड जरूर बनता है, तब उसके ऊपर मैं ट्रेड भी इनिशिएट करता हूँ। बाकी आपके क्या राय है मुझे जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि लास्ट कुछ फ्यू डेज में इस कंपनी की डिलीवरी का परसेंटेज दिखा दूँ तो एक उतना ज़्यादा हाई ग्रोथेबल डिलीवरी देखने को नहीं मिला, उससे कई गुना ज़्यादा यहाँ पे ट्रेडिंग देखने को मिले। तो ट्रेडिंग का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हाई देखने को मिले, मगर डिलीवरी उतना ज़्यादा खास नहीं हुआ। अभी ट्रेडिंग क्यों ज़्यादा हुआ, क्योंकि मैं पहले ही बोल चुका हूँ कंपनी का जो दिसंबर मंथ का जो आ, सेल्स का जो रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट आने के बाद ही एक वॉलेटिलिटी देखने को जरूर मिलेगा। तो आपके क्या राय है इस कंपनी के ऊपर जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है डीमार्ट। देखिए डीमार्ट के ऊपर हर किसी व्यक्ति का यही चिंता है कि बहुत दिनों तक डीमार्ट ने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिखाया, एक ही रेंज के ऊपर कंपनी ट्रेड कर रहा है, कंपनी उतना ज़्यादा हाई ग्रोथेबल सिचुएशन में नहीं है। तो ऐसा क्या हुआ? पहली बात देखिए डीमार्ट के ऊपर 300 से भी ऊपर, 300 से ऊपर इसका पी रेशियो देखने को मिला था। तो एक ओवर ब्रॉड जोन में कंपनी चल रहा था। आज कंपनी 110 के अंदर, 115 के अंदर पी रेशियो देखने को मिलेगा। तो पीई रेशियो जो है वो जितना कम होगा उतना ही कंपनी सस्ते में मिलेगा और वैल्यूएशन के हिसाब से अगर सस्ते हो तभी लोग निवेश करना चाहेंगे। फिर भी डीमार्ट एक ऐसे कंपनी है जिसके ऊपर किसी भी सिचुएशन में लोग खरीदारी करने के लिए तैयार है, क्योंकि इस कंपनी के जो ओनर है उसका नाम है राधाकिशन दमानी जी। आप सभी जानते हैं राधाकिशन दमानी जी इस कंपनी को स्टार्ट किए थे वॉलमार्ट को देखकर, और आप सभी जानते हैं वॉलमार्ट वर्ल्ड के सबसे बड़े कंपनी है और वो भी रिटेल सेक्टर के ऊपर। तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क ये आएगा कि सर इंडिया में सबसे ज़्यादा बड़ा अगर इस रिटेल सेक्टर में काम कर रहे हैं वो है रिलायंस। तो रिलायंस को क्या इस कंपनी टक्कर दे पाएंगे? बिल्कुल नहीं। रिलायंस के साथ टक्कर देना इतना आसान नहीं होगा क्योंकि रिलायंस के रिलायंस के पास लाखों करोड़ का पैसा है और डीमार्ट के पास उतना पैसा नहीं है।
पैसा तो है, दो लाख पैंसठ हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा इसका मार्केट कैप है, तो फिर भी इस कंपनी के ऊपर एक ग्रोथ पॉइंट ऑफ व्यू से देखा है तो उतना ज़्यादा ग्रोथ नहीं हो रहा है जो लास्ट कुछ ईयर्स में देखने को मिले। तो कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट आया जिसके चलते मुझे लगता है अपकमिंग टाइम्स में इसका अच्छा खासा ग्रोथ होने का चांसेस रहेगा। वो अपडेट्स क्या है, चलो सबसे पहले मैं डिस्कस कर लेता हूँ। आप देखेंगे तो डीमार्ट क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आने से पहले एक अपडेट दिया कि रेवेन्यूज जंप 17%, मतलब 17% के आसपास रेवेन्यूज जंप देखने को मिलेगा और जंप कितना होगा, करीबन 13,200 करोड़ के आसपास। अभी चलो कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट भी दिखा देता हूँ। अब देखेंगे पिछले साल में कंपनी का रेवेन्यू कितना आया था, 12,600 करोड़, और कंपनी बता रहा है इस बार तेरह हज़ार सात सौ करोड़, सॉरी तेरह हज़ार दो सौ करोड़, तेरह हज़ार दो सौ करोड़ के आसपास कंपनी इस बार सेल्स को इंक्रीज किए है। कंपनी के देखिए सेल्स में कभी भी कमी आपको नहीं देखने को मिलेगा, कंटिन्यूसली सेल्स को बढ़ता हुआ देखने को मिले। तो इसलिए इस कंपनी के ऊपर मैं पॉजिटिव फीलिंग्स रखता हूँ, क्योंकि सेल में जो ग्रोथ है वो ग्रोथ अभी धीरे-धीरे करके अभी भी कंपनी कंटिन्यू कर रहा है। ऐसे नहीं कि सेल्स कम हो गया, अगर सेल्स में कम देखने कमियां देखने को मिलेगा तो कंपनी बहुत बुरी तरीके से खतरे में पड़ सकते हैं। तो डीमार्ट का जो फाउंडर है राधाकिशन दमानी जी, वो कोई छोटे-मोटे व्यक्ति नहीं है और वो सबसे पहले stockmarket के ऊपर भी काम करते थे। तो उनके एक एक्सपीरियंस है इस फील्ड का और इस बिजनेस का, तो वो हाल हाल नहीं छोड़ेंगे। और कंपनी बहुत तेज़ी से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को ग्रोथ कर रहा है। तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में देखिए पहले से ही बहुत कंपनीज है, अमेजन है, फ्लिपकार्ट है और भी बहुत सारे कंपनीज है जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर काम कर रहे हैं। तो उसको टक्कर देना और आगे बढ़ना इतना आसान नहीं होगा जो डीमार्ट के लिए। तो फिर भी इस कंपनी के जो ग्रोथ ऑफ सिचुएशन है आप देखेंगे, कंपनी का जो कैश फ्लो है वो लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। तो एज ए इन्वेस्टर प्रमोटर से लेकर F S D S public हर किसी के पास इन्वेस्टमेंट आपको दिख जाएगा। और मज़ेदार बात यही है कि इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर माल बेचने के लिए तैयार नहीं है। अगर एफ I S माल बेच रहा है तो डी एस खरीदारी कर रहा है, अगर डी एस बेच रहा है तो एफ I S खरीदारी कर रहा है। इसी तरीके से कंपनी के ऊपर कंटिन्यू सिचुएशन देखने को मिला। अभी इस कंपनी के जो लास्ट कुछ फ्यू फ्यू मंथ्स का डिलीवरी का परसेंटेज दिखा दूँ तो पिछले दिनों में एक धमाका डिलीवरी का परसेंटेज देखने को मिला। अभी 80% का डिलीवरी उठने के पीछे एक ही रीज़न है, कंपनी का सेल्स में इंप्रूविंग। तो सेल्स इंप्रूविंग हुआ तो इसलिए डिलीवरी भी अच्छा खासा उठाया गया। तो टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी के ऊपर बहुत दिनों से मैं एक पैटर्न को लेकर आगे बढ़ रहा हूँ। शोल्डर, फिर से एक बार शोल्डर, उसके बाद एक बिग हेड बना, उसके बाद एक शोल्डर बना। तो शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना और फाइनली इसके ऊपर क्या हुआ, यहाँ पे एक शोल्डर पैटर्न क्रिएट कंप्लीट करेंगे। तो जब भी इस तरीके से शोल्डर पैटर्न कंप्लीट होगा तो इस कंपनी के ऊपर एक ऑलरेडी शोल्डर पैटर्न कंप्लीट हो चुके हैं मेरे हिसाब से। तो अभी एक दिन एक पॉइंट का इंतजार करना पड़ेगा, वो है ब्रेकआउट और ब्रेकआउट कंफर्मेशन। तो ब्रेकआउट होना चाहिए और ब्रेकआउट कंफर्मेशन होना चाहिए, तब भी इसके ऊपर मैं कुछ एंट्री लेने वाला हूँ। अभी आपके क्या राय है इस कंपनी के ऊपर जरूर कमेंट्स करना। और मैं बार बार बोलता हूँ, मेरे वीडियो हमेशा सीखने के लिए होते हैं, कोई भी रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है। अगर आपको सीखना है तो जरूर कंटिन्यू करिए। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है न्यूजन सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी लिमिटेड। देखिए माफ़ी चाहता हूँ, नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। जो कंपनी के अपडेट के बारे में बात करूँ तो कोचिन शिपयार्ड के ऊपर एक के बदले आपको दो शेयर मिलने वाला है और वो भी आपको एज ए SPLIT के हिसाब से मिलेगा क्योंकि फेस वैल्यू दस है, उसको पाँच बनने वाला है और वो कब मिलेगा उसका डेट भी अनाउंसमेंट हो चुका है। SPLIT, SPLIT का डेट है टेंथ ऑफ जनवरी। तो आप इस कंपनी के टेंथ ऑफ जनवरी से पहले शेयर खरीदारी कर, कर लेंगे तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा। तो I hope video में आपको जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।